नमस्कार मेरे प्यारे विध्यार्थियों, मैं हूं प्रवीन बंसल और हम पढ़ दे हैं कक्षा बार्वी अर्थ शास्त्रूँ आज हम अध्याय चार पढ़ेंगे, पूर्ण प्रतिस्प्रधा। इस अध्याय में आप देखेंगे, एक उत्पादक, उत्पादन करने के बाद, उस पे सभी कीमतों का भुक्तान करने के बाद, वह मार्केट में इसको कैसे बेचेगा। और जो मार्केट, जो कॉम्पेटिशन हम पढ़ने जा रहे हैं, उसका नाम है पूर्ण प्रतिस्प्रधा। तो चलिए, देखते हैं कि यह कॉम्पेटिशन क्या होता है, इसमें सामान बेचना कैसे होता है, और उसकी पूर्ति, मतलब सप्लाई, एक उत्पादक कैसे करता है। तो आईए, शुरुवात करते हैं अध्याय चार की। पूर्व अध्याय में हमने फर्म के उत्पादन फलन, मतलब प्रोडक्शन फंक्शन, लागत, मतलब कॉस्ट, वक्रों से संबंदित संकल्पनाव का अध्यान किया, इस अध्याय को केंद्र बिंदू भिन है, मतलब इस अध्याय का उदेश्य कुछ और है। यहां प्रशन उठता है कि कोई भी फर्म किस प्रकार यह निरने लेती है कि कितना उत्पादन करना है, और इस प्रशन के लिए हमारा उत्तर किसी भी रूप में सरल या अविवादित नहीं है। उत्तर फर्म के वहवार की एक निरनायक अपितू कुछ हद तक अनुचित मान्यता पर आधारित है। हमारे अनुसार फर्म कठोर रूप से लाब अधिक करना चाहती है। मतलब हर फर्म इसी तरह से उत्तपादन करेगी कि जो उस पे आने वाली कीमत है, मतलब जो लागत है वह कम से कम रहे और मिलने वाला लाब जादा से जादा रहे। तो यह इस अध्याय का केंदर बिंदु है। जिसमें पहला चरण है कि पूर्ण प्रतिस्प्रधा किसे कहते हैं। एक फर्म के लाब को बढ़ाने की समस्या का विशलेशन करने के करम में हमें सबसे पहले बाजार का वातावरण जिसमें फर्म कार्रे करती है को स्पष्ट करना पड़ता है। मतलब हम पहले बाजार मतलब कॉम्पेटिशन के बारे में जान ले कि यह पूर्ण प्रतिस्प्रधा जिसको हम अंग्रेजी में पर्फेक्ट कॉम्पेटिशन भी कहते हैं। वह क्या कहलाता है। देखे विध्यारतियों आप बाजार में जाते हैं और आप देखते हैं कि किसी एक वस्तू को बेचने वाले मतलब सेलर बहुत सारे हैं। एक जैसी वस्तुओं को बेचने वाले भी लोग बहुत सारे हैं और उस ही वस्तु के आपको और भी विकल्प बाजार में मिलते हैं। जो बहुत सारे दुकानदार बेच रहे हैं, आम तोर पे उसकी कीमत एक होती है, और उसकी जानकारी सबको होती है, जैसे कि पेट्रोल. पेट्रोल आम तोर पे एक शहर में सभी जगा समान कीमत पे बिक रहा होता है क्यूंकि सभी जने एक समान वस्तू को ही बेच रहे है परन्तु यदि आप बाजार में जूते खरीदने जाए तो जूतों के खरीदने के लिए आपके पास अनेकों विकल्प है और उन अनेक तरहां के जूतों की कीमत अलग-अलग दुकांदारों के पास अलग-अलग पाई जाती है तो अर्थ शास्त्र में इतनी सारी उपर नीचे की चीजों को देखते हुए कोई कोई निर्णे लेना बड़ा कठिन है तो हमने यहाँ एक ऐसी कॉम्पेटीशन मतलब एक ऐसी प्रतिस्प्रधा को लिया है जो बिलकुल सरल है और उसका नाम रखा परफेक्ट कॉम्पेटीशन जो आपके सामने है तो यह एक कालपनिक कॉम्पेटीशन है जो आम तोर पे आप अपनी असल जिन्दगी में बहुत कम देखते हैं तो हम यहाँ देखेंगे कि एक उत्पादक कब अपना प्रोड़क्शन रुकेगा उसे किस लागत पर रुक जाना चाहिए और उसे इसे किस कीमत पर बेचना चाहिए तो इस सरल्ता को बनाए रखने के लिए हमने यह प्रतिस्प्रधा शुरू करी जिसका नाम दिया पूर्ण प्रतिस्प्रधा तो देखिए पूर्ण प्रतिस्प्रधा किसे कहते हैं। इस अध्याएं में हम एक ऐसे बाजार वातावरण का अध्यन करेंगे जिसे पूर्ण प्रतिस्प्रधा कहा जाता है। एक ऐसे बाजार में दो पारिभाशिक लक्षण हैं, मतलब पूर्ण प्रतिस्प्रधा के बाजार में दो लक्षण मुख्यत होने ही चाहिए, बाजार खरीदारों तथा विक्रेताओं से बनता है, तो बाजार में सभी फर्में एक विशिष्ट एक रुपात्मक वस्तू का उत्पादन करती हैं, मतलब सरलता के लिए हमने क्या माना कि जितनी भी फर्म बाजार में सामान बेच रही हैं, वह सभी की सभी फर्म कैसा सामान बेच रही हैं, एक रुपात्मक, मतलब एक ही जैसा, यदी कोई एक petrol बेच रहा है, तो उसी quality का उसी गुणवत्ता का petrol सभी विक्रेटा बेच रहे हैं, जिसमें कोई भी परक नहीं है बाजार में प्रतेक खरीदार और विक्रेता कीमत स्विकारक है कीमत स्विकारक मतलब एक कोई भी क्रेता या विक्रेता कीमत को बदल नहीं सकता और कीमत भी सभी की एक है देखिए यदि पेट्रोल किसी एक दुकानदार के पास या किसी एक पेट्रोल पम्प के पास 90 रुपे प्रती लीटर की दर्श से बेचा जाता है तो हम यह मान के चलते हैं कि सभी लोग उसको 90 रुपे पे ही बेच रहे हैं और यदि कोई एक पेट्रोल पम्प का स्वामी उस पेट्रोल को 100 पे प्रति लीटर बेचने लगे तो वह इसको ना बेच सकेगा क्योंकि बाजार में बाकी सभी फर्म वैसा ही पेट्रोल 90 रुपे में बेच रही है तो आप 100 रुपे में उसे नहीं बेच सकते और यदि कोई एक फर्म 90 की जगा उसे 80 में बेचती है तो शायद उसका स्टॉक बहुत जल्दी खतम हो जाए और वह बाजार से बाहर हो जाएगा और बाद में सभी फर्म उसे 90 में ही बेचेंगी तो इसलिए दोनों ही क्रेता विक्रेता किसी भी तरह से प्राइस को कीमत को बना नहीं सकते इसलिए दोनों को ही कीमत स्विकारक का नाम देया गया है देखिए इसे आपकी पुस्तक कैसे समझती है पहला लक्षण जो था बाजार खरीदारों तथा विकरेताओं से बनता है एक पूर्ण प्रतिस्पधा के बाजार का प्रतम लक्षण समझने में आसान है हम दिवत्य लक्षण पर ध्यान देते हैं एक फर्म की दिरिष्टी से कीमत स्विकारक का क्या भी प्राय है कीमत स्विकारक फर्म को विश्वास है यदि वह बाजार में कीमत से उपर एक कीमत निर्धारित करती है तो वह जिस मातरा का उत्पादन करती है उससे बेचने में असमर्थ होगी जैसे कि मैंने बताया दूसरी और यदि निर्धारित कीमत बाजार कीमत के समान अत्वा उसकी तुलना में कम हो तो फर्म जितनी ही काया विक्रह करने को इच्छुक है उतना विक्रह कर सकती है तो एक खरीदार के दिरिश्ट्री कौन से वह किस कीमत को स्विकार करता है खरीदार निश्चित रूप से सर्वधिक संभावित नियुंतम कीमत पर वस्तु खरीदना चाहती है तथा पी एक कीमत स्विकारक खरीदारक को यह विश्वास होता है कि यदि उसने बाजार कीमत से कम कीमत की मांग की तो कोई भी फर्म उसे वस्तु का विक्रे करने की इच्छुक नहीं होगी आप सोचिए आप पेट्रोल पंपे 90 रुपे प्रती लीटर से मिलने वाला पेट्रोल 80 रुपे में मांग नहीं कर सकते क्योंकि सभी पेट्रोल पंप के स्वामी उसको 90 रुपे में ही बेच रहे हैं अब जब मैं यह पेट्रोल का उधारण आपके सामने लेता हूँ तो आप इसको सिर्फ समझने के लिए अपने ध्यान में बिठाईए ना के उसे पूर्ण प्रतिस प्रधा का कोई उधारण मान लीजिए यह सिर्फ वो सिर्फ एक उधारण है आपको है समझाने के लिए कि पूर्ण प्रतिस प्रधा में रिपीट पूर्ण प्रतिस प्रधा में विक्रेता या क्रेता उसी कीमत को स्विकार करता है जो मांग और पूर्ती के मिलान होने के कारण मार्किट में, कॉम्पेटीशन में आया है तो इसलिए दोनों को ही कीमत स्विकारक कहा जाता है दूसरी और यदि मांगी गई कीमत बाजार कीमत के समान अथवा उससे अधिक है तो खरिदार इच्छित मातरा में वस्तू की बहुत सी हिकाईया प्राप्त कर सकता है परन्तु है लंबे समय तक ना हो पाएगा और जैसा की ये अध्याय केवल फर्म से संबंद रखता है तो हम खरिदार के वहवार के विशे में अधिक चर्चा नहीं करेंगे जब आपने मांग का अध्याय पढ़ा तो वहाँ आपने उपभोकता के हिसाब से बात की आज आप सेलर के हिसाब से मतलब उत्पादक के हिसाब से बात करेंगे और उत्पादक क्या चाहता है उत्पादक चाहता है कि वह जादा से जादा लाब कमा सके और लाप कमाने के लिए उसे सामान बेचना होगा और सामान को बेचना मतलब revenue जिसे हम संप्राप्ति कहते हैं तो चलिए सुनते हैं समझते हैं संप्राप्ति की से कहते हैं हमने इंगित किया कि पूर्ण प्रतिस्प्रधा बजार में एक फर्म को यह विश्वास होता है कि वह बजार कीमत से कम से कम उसके समान कीमत निर्धारित करके इच्छित मातरा में किसी भी वस्तू की बहुत सी इकाईयों का विक्रे कर सकती है क्योंकि सभी लोग एक ही समान बेच रहे हैं एक ही कीमत पे बेच रहे हैं और खरीदार भी बहुत सारे हैं तो निर्धारित कीमत पर एक विक्रेता बहुत सारी इकाईयों को बेच सकता है और इन सभी इकाईयों को बेच के जो पैसा उत्पादक उपभोकता से वस्सूलता है उसे कहते हैं रेवेन्यू सम्प्राप्ति मैं दोहराना चाहूंगा एक उत्पादक अपने उत्पादन को बेच के जो रकम उपभोकता से वसूलता है उसे संप्राप्ति कहते हैं एक फर्म अपने द्वारा उत्पादित वस्तु का बाजार में विक्रे करके संप्राप्ति अर्जित करती है मान लीजिये वस्तु की एक इकाई की बाजार में कीमत P है P प्राइस इसी प्रकार Q फर्म की उत्पादित तथा P कीमत पर बेची जाने वाली वस्तु की मात्रा है P प्राइस है Q मात्रा है तब फर्म की कुल संप्राप्ति P तथा फर्म के आउटपुट Q के गुणन फल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है इसलिए कुल संप्राप्ति हुआ P गुणा Q, P price Q quantity, दोनों का गुणन फल एक फर्म की संप्राप्ति है. तालिका 4.1 आपको बताती है कि कुल संप्राप्ति जिसको मैं total revenue भी कह सकता हूँ, क्या होती है? देखिए, इस अध्याय में आप पूर्ण प्रतिस्प्रधा, मतलब perfect competition के बारे में पढ़ रहे हैं, पूर्ण प्रतिस्प्रधा, जहां दोनों ही, क्रेता वी क्रेता, कीमत स्विकारक है, मतलब एक कीमत सभी के लिए सामान रहेगी. आप जितनी मर्जी इकाईयां बेच लीजिए, कीमत वही रहेगी. आप पेट्रोल जितना मर्जी भरवा लीजिए, आपके लिए कीमत वही रहेगी. जादा सामान बेचने के लिए, आम तोर पे, दूसरे बाजारों में, ध्यान से मेरे इस उधारन को सुनिए, यदि एक उत्पादक अपना सामान जादा बेचना चाहता होता है, तो वह कीमत को गिराता है, ताकि लाब जादा हो सके. परंतु पूर्ण प्रतिस्प्रधा में, ऐसा नहीं होता. सामान की कीमत मात्रा के हिसाब से बढ़ती घटती नहीं, सामान की कीमत उतनी ही रहती है. तो देखिए, विक्रे किये गए डब्बे या कुछ भी, एक, दो, तीन, चार, पांच, जो भी हों. और यदि हमने उसका प्राइज दस रुपे माना, तो कुल संप्राप्ती एक गुणा दस, दस है, दो पे दो गुणा दस, बीस है, तीन पे तीन गुणा दस, तीस है, और इसी तरहां चार पे चालिस और पांच पे पचास. और यह संप्राप्ती यदि में किसी रेखा चित्तर पे आपको दिखाऊं, कुल संप्राप्ती, तो वह कुछ इस तरहां से दिखाई देगा. यह, एक 45 दिगरी का कोण बनाता हुआ रेखा चित्तर, ग्राफ. आप देखिए, यदि में एक सेक्सिस पे निर्गत और यहां संप्राप्ती लिखता हूँ, तो यह गैप सभी में समान रहेगा. एक पे दस, दो पे बीस, तीन पे तीस, और इस तरहां से कुल संप्राप्ती का वक्र आपको 45 दिगरी का कोण बनाता हुआ दिखेगा. और अब यदि मैं इसी रेखा चित्तर पे कुछ और चीज़े आपको दिखाने लगूं, तो वो क्या हो सकती है? आप पिछले अध्याय को या उस से पिछले अध्याय को ध्यान किजिए. जब आपने कुल उत्पादन पढ़ा, तो साथ साथ में आपने सीमान उत्पादन भी देखा, ओसत उत्पादन भी देखा. तो क्या वह सभी चीज यहां पर भी दोहराई जाएंगी संप्राप्ति के लिए तो जवाब है हाँ, बिल्कुल ऐसा ही होगा देखिए, आपने देखा कुल संप्राप्ति किसे कहते हैं जो है सभी इकाईयों को बेच के वसूल होने वाली रकम यह कहलाती है कुल संप्राप्ति परंतु अगर मैं आपसे कहूं कि सीमान्त संप्राप्ति क्या है सीमान्त संप्राप्ति का अर्थ है एक और इकाई को बेचके एक उतपादक के पास कितनी संप्राप्ति होती है देखिए जैसे एक को बेचके उत्पादक को दस रुपे की संप्राप्ती हुई ऐसे ही दोनों को बेचके उसे बीस रुपे की संप्राप्ती हुई Marginal revenue, सीमान्त संप्राप्ति, मतलब एक और इकाई को बेचके आपकी कुल संप्राप्ति में क्या बदलाव आया, उसे कहा जाता है सीमान्त संप्राप्ति, एक जादा बेचके आपको जो संप्राप्ति हुई है 10 रुपे की, दूसरे को बेचके बढ़ोतरी हुई 10 की, तो फि ऐसे ही तीसरे के लिए, ऐसे ही चोथे के लिए और ऐसे ही पांचवे के लिए, इसे कहा गया marginal revenue, और साथ ही साथ मैं एक और चीज आपको दिखाऊं, आपने यहां कीमत रखी 10 रुपे, यह है औसत संप्राप्ति है, अगर मैं परिभाशा पे जाओं, तो औसत संप्राप्त का अर्थ क्या है, कि औसतन आप एक इकाई से कितना भुगतान लेते हैं, तो एक इकाई को बेचने से जो आपको मिला, वह उस चीज की कीमत नहीं तो और क्या है, तो जो कीमत है, जो समान को बेचने की कीमत है, जो पूर्ण प्रतिस्प्रधा में एक ही रहती है, चाहे मात् जितनी मर्जी जादा कम क्यों न हो जाए तो कीमत और कुछ नहीं वह सिरफ और सिरफ औसत संप्राप्ति है वतलब average revenue है तो इस अध्याय में आप अगर कीमत बोलते हैं पूर्ण प्रतिस्प्रधा के लिए तो वह और कुछ नहीं औसत संप्राप्ति है तो प्राइज जो है व कि पूर्ण प्रतिस्प्रधा में AR, MR या P मतलब कीमत, सीमानत और औसत यह समान है जिसका कारण सिरफ और सिरफ एक है कि कीमत में बदलाव नहीं होता और कीमत में बदलाव क्यों नहीं होता क्योंकि सभी क्रेता विक्रेता एक ही एक ही चीज में व्यपार कर रहे है जब सभी लोग एक ही समान बेचेंगे तो शायद ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप बिल्कुल एक गुणवत्ता का समान दो अलग अलग जगाओं से अलग अलग कीमत पे नहीं ले सकते ना खरीद सकते ना बेच सकते. इसी कारण से price मतलब कीमत एक रहती है और यहां मैं दूसरा वकर अगर आपको दिखाऊं तो वह है कीमत रेखा, कीमत रेखा मतलब price line और price line ही average revenue है और marginal भी, मतलब कीमत बराबर सीमानत बराबर औसत यह हैं आपके पूर्ण प्रतिस्प्रधा के TR, MR, AR, कुल संप्राप्ति, औसत संप्राप्ति और सीमान संप्राप्ति तो चलिए देखते हैं उस तक किस तरह से औसत संप्राप्ति और सीमान संप्राप्ति को बताती है औसत संप्राप्ति गणित देखें तो कुल संप्राप्ति को मातरा से भाग कर दिया गया है जैसे यदि पांच इकाईयां बेच के आपको पचास रुपे मिलते हैं तो आप पचास को पांच से भाग करते हैं और आपको मिलता है दस रुपया और यहें वस्तु की कीमत भी है और यही वस्तु का ओसत संप्राप्ति भी है और सीमांत संप्राप्ति पुरानी ही चीजों की तरह हैं कि आप छटे इकाई को बेच के क्या प्राप्त करते हैं तो पांचवे और छटे इकाईयों के संप्राप्ति में जो अंतर है उसी को हमने क क्या कहा सीमान्त संप्राप्ति तो आपने देखा इस भाग में कि हमने कैसे पूर्ण प्रतिस्प्रधा को समझा और पूर्ण प्रतिस्प्रधा में कौन काम कर रहा है एक फर्म काम कर रही है और जब एक फर्म काम कर रही है तो वह लाब कैसे अरजित करेगी उस लाब के आपने पढ़ा संप्राप्ति क्या होती है। संप्राप्ति तीन तरह से हमने देखी और उसके वक्र भी हमने देखे। तो इस अध्याय के लिए यह था पहला भाग जिसके प्रश्न आपके पाठ्थे पुस्तक में इन प्रिष्टों पे दिये हुए हैं। तो आप सभी इन प्रश्नों का भ्यास करें और अगले भागवे हम देखेंगे कि किस तरह एक फर्म लाब जादा से जादा कमाने के लिए कैसे रेवेन्यू पे संप्राप्ति पे रोक लगाती है। धन्यवाद। सिरके का बिएक जादा।